Hello students, welcome again to thermodynamics video lecture series. और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम के बारे में। वेल, थर्मोडायनेमिक जो इक्विलिब्रियम है उसमें तीन टाइप के इक्विलिब्रियम एसोसिएटेड हैं, that is thermal equilibrium, mechanical equilibrium and chemical equilibrium. So अगर आप बोलते हो कि थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम, तो आपके दिमाग में ये भी रहना चाहिए कि इसका मतलब है कि थर्मल इक्विलिब्रियम भी, मैकेनिकल भी और केमिकल इक्विलिब्रियम भी। ऑलराइट, सो आपको एक चीज मैं क्लियर कर दूं कि ये वाला जो टॉपिक है इसको समझने के लिए दो टाइप के स्टूडेंट्स आए होंगे। एक वो स्टूडेंट्स जो सिर्फ इसकी डेफिनेशन और बेसिक कॉन्सेप्ट जानना चाहते हैं, और एक वो स्टूडेंट्स जो ये जानना चाहते हैं कि थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम का जो कॉन्सेप्ट है उसके अपने, अ, थर्मोडायनेमिक्स चैप्टर में क्या इंपॉर्टेंस है, उसको स्टडी करना जरूरी क्यों है। वेल, दोनों टाइप के स्टूडेंट्स का जो प्रॉब्लम है इस वीडियो के थ्रू सोल्व हो जाएगा, don't worry about that. So सबसे पहले इस प्रॉब्लम का अपन सॉल्यूशन करते हैं कि थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम को स्टडी करना जरूरी क्यों है। उसका रीजन बहुत सिंपल सा है, thermodynamics is science of equilibrium systems. ये स्टेटमेंट आपकी इस प्रॉब्लम को दूर करने वाला है कि थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम को अपन क्यों स्टडी कर रहे हैं, क्योंकि अपना जो चैप्टर है थर्मोडायनेमिक्स वो उसी सिस्टम की स्टडी कर सकता है, उसी सिस्टम के बारे में बात कर सकता है या उस सिस्टम के बारे में अपने को कुछ बता सकता है जब वो सिस्टम कहां पे हो, अपने इक्विलिब्रियम में हो। इसीलिए थर्मोडायनेमिक्स सिर्फ इक्विलिब्रियम सिस्टम्स की साइंस है। जो सिस्टम नॉन इक्विलिब्रियम स्टेट में है उन पे अपन थर्मोडायनेमिक्स के कॉन्सेप्ट अप्लाई नहीं कर पाएंगे। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। और इसका रीजन कि क्यों ऐसा अपन नहीं कर सकते, उसका रीजन भी आपको अभी मिल जाएगा। सो लेट्स अज्यूम कि अपने पास एक सिंपलेस्ट थर्मोडायनेमिक सिस्टम है जो आप बहुत बार अपने थर्मोडायनेमिक्स चैप्टर में देखेंगे, जिसमें एक आइडियल गैस ट्रैप्ड है सिलेंडर पिस्टन सिस्टम में। ऑलराइट, और बहुत ही सिंपल तरीके से अपन ये जान सकते हैं कि लेट्स सपोज, अ, ये जो आइडियल गैस के पार्टिकल्स हैं, ये जो प्रेशर अप्लाई करेंगे उसकी वजह से पिस्टन एक अपवर्ड फोर्स फील करेगा। ऑलराइट, और ये जो मास हैं वो भी डाउनवर्ड फोर्स अप्लाई करेंगे पिस्टन पे। नाउ लेट्स अज्यूम कि गैसेस का अपवर्ड फोर्स और ये जो मास रखे हुए हैं उनका जो डाउनवर्ड फोर्स है वो दोनों इक्वल हैं, मतलब फोर्स बैलेंस है, मतलब ये पिस्टन मूव नहीं कर रहा होगा। अगर ये पिस्टन मूव नहीं कर सकता तो इस सिस्टम के अपन वॉल्यूम कैलकुलेट कर लेंगे, क्योंकि पिस्टन अगर मूव कर रहा होगा तो वॉल्यूम चेंज कर रही होगी, इसलिए अपन वॉल्यूम मेजर नहीं कर पाते। बट सिंस इसकी वॉल्यूम चेंज नहीं हो रही है, you can easily measure its volume.
अगर इसकी वॉल्यूम चेंज नहीं हो रही है तो इसके प्रेशर में भी कोई वेरिएशन नहीं आ रहा होगा और इसके टेम्परेचर में भी कोई वेरिएशन नहीं आ रहा होगा। मतलब आप वॉल्यूम, प्रेशर, टेम्परेचर यानी कि मैक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टीज का मेजरमेंट कर सकते हैं इस सिस्टम में। ऑलराइट, सो अपन ने जो मेजरमेंट किया वॉल्यूम, प्रेशर और टेम्परेचर, वो इसलिए कर पाए क्योंकि सिस्टम में इन तीनों वेरिएबल्स की जो वैल्यू है वो कांस्टेंट है throughout the system. Pressure की बात करें तो हर जगह प्रेशर इसका सेम है। टेम्परेचर की बात करें तो सिस्टम में हर जगह इसका टेम्परेचर भी चेंज है, मतलब सिस्टम में कोई भी टाइप का ट्रांजिशन नहीं हो रहा है। ऑलराइट, अब अपन ने क्या किया, ध्यान से सुनना इस चीज को। अभी इस सिस्टम का कोई ना कोई सराउंडिंग भी था। ऑलराइट, अब अपन ने क्या किया, इस सिस्टम को यहां से उठाया और इसको आइसोलेट कर दिया, इसको पूरी दुनियादारी से अलग कर दिया। अभी किसी भी चीज के साथ में इंटरेक्शन नहीं कर सकता। और जब अपन ने इसको आइसोलेट कर दिया, अलग कर दिया, तब अपन ने ऑब्जर्व किया इसकी वॉल्यूम भी चेंज नहीं हुई, इसका प्रेशर भी चेंज नहीं हुआ, इसका टेम्परेचर भी चेंज नहीं हुआ। इसका मतलब ये है कि ये सिस्टम अपने थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम में है। अगर एक सिस्टम को आप सराउंडिंग से उठा के आइसोलेट कर देते हैं और उसके मैक्रोस्कोपिक वेरिएबल्स में कोई चेंज नहीं आता है, इसका मतलब ही यही है कि थर्मोडायनेमिक सिस्टम अपना थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम में है। ऑलराइट, और थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम में है तो जैसे मैंने बोला इन वैल्यूज को आप मेजर कर सकते हैं। इन वैल्यूज को मेजर करके जितने भी थर्मोडायनेमिक्स के कॉन्सेप्ट हैं सब इस सिस्टम पे अप्लाई करके बहुत अच्छी अच्छी इंफॉर्मेशन अपन ड्राइव कर सकते हैं। ऑलराइट, सो ये तो थर्मोडायनेमिक, अ, सिस्टम या थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम की इंपॉर्टेंस अपने को समझ में आ गई। ऑलराइट, अब अपने को ये जानना है कि थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम को एग्जैक्टली कैसे पहचाना जाए। तो अपन छोटे-मोटे कुछ बहुत ही बेसिक डेफिनेशन की बात कर लेते हैं, बहुत ईजी होगा उनको समझना, don't worry about that. So thermodynamic equilibrium में सबसे पहले वर्ड अपन समझते हैं इक्विलिब्रियम का मतलब क्या है। तो इक्विलिब्रियम का सिंपल सा मीनिंग है ए स्टेट ऑफ बैलेंस। और इसका बहुत सिंपल सा एग्जांपल अपन देखते हैं। देखिए, let's suppose एक टग ऑफ वॉर का कंपटीशन चल रहा है। ऑलराइट, रस्सा कस्सी वाला कंपटीशन चल रहा है। इधर दस लोग लगे हुए हैं, रस्सी को इस डायरेक्शन में फोर्स लगा रहे हैं, और इधर भी दस लोग लगे हुए हैं और रस्सी की इस डायरेक्शन में फोर्स लगा रहे हैं। ऑलराइट, सो अगर इन दोनों का जो फोर्स है अगर वो इक्वल होगा तो ये जो नॉड है ये यहीं पे स्टे करेगी। मतलब अपन बोल सकते हैं कि ये सिस्टम किस में है, अपने इक्विलिब्रियम में है, मतलब सिस्टम स्टेट ऑफ बैलेंस में है। तो इक्विलिब्रियम वर्ड का मतलब बहुत ही सिंपल है। अब जो मैंने आपको एक स्टेटमेंट थोड़ी देर पहले बताया उसके बारे में बात करते हैं। A system in equilibrium experiences no changes when it is isolated from its surrounding. अगर सिस्टम इक्विलिब्रियम पे होगा, अपने थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम पे होगा, तो इसको आप निकाल के साइड में कहीं पे आइसोलेटेड कर दोगे तो सिस्टम को पता भी नहीं चलेगा कि उसको आइसोलेटेड कर दिया गया क्या, क्योंकि वो पहले से ही इक्विलिब्रियम था, पहले ही से वो स्टेट ऑफ बैलेंस में था। Alright, next statement, system is said to exist in a state of equilibrium when there is no change in macroscopic properties. Values of properties remain same throughout the system. Alright, तो सिस्टम अगर इक्विलिब्रियम में है तो उसको पहचानने का तरीका सिंपल सा क्या है? एक तरीका तो ये है कि उसको उठा के आप, अ, आइसोलेट कर दो, उसकी प्रॉपर्टीज में चेंज नहीं आया तो सिस्टम इक्विलिब्रियम में है। दूसरा तरीका क्या है, आप इसकी प्रॉपर्टीज को देखो, आप देखो वॉल्यूम को, क्या वॉल्यूम इस सिस्टम की चेंज हो रही है? अपन ने देखा नहीं हो रही है। फिर देखो इसके टेम्परेचर को, क्या इस सिस्टम में temperature throughout the system same है? अगर throughout the system temperature same है तो अपन ने टेम्परेचर को मेजर कर लिया, मतलब, अ, टेम्परेचर की जो वैल्यूज है थ्रू आउट द सिस्टम, यानी every point of the system same है। फिर अपन ने प्रेशर देखा और अपने को पता चला कि प्रेशर भी सिस्टम में हर जगह सेम है। इसका मतलब इन मैक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टीज की जो वैल्यू है सिस्टम में चेंज नहीं हो रही है और इसका मतलब सिस्टम अपने थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम में है। वेल, मैक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टीज की वैल्यू चेंज ना हो इसके लिए ये जो थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम है इसके तीन पार्ट हैं। सिस्टम जब थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम में होता है तब वो थर्मल इक्विलिब्रियम में भी होना चाहिए, वो मैकेनिकल इक्विलिब्रियम में भी होना चाहिए और वो केमिकल इक्विलिब्रियम में भी होना चाहिए, तभी उसकी प्रॉपर्टीज में चेंज अपन ऑब्जर्व नहीं करेंगे और तभी अपन बोल पाएँगे कि सिस्टम थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम में है। ऑलराइट, सो सबसे पहले थर्मल इक्विलिब्रियम क्या है? सो थर्मल इक्विलिब्रियम का बहुत ही सिंपल सा डेफिनेशन है, if the temperature of the system does not change with time and has same value at all the points of the system, इसका मतलब सिस्टम थर्मल इक्विलिब्रियम में है। तो अपन ने अपना ये सिस्टम था, अपन इसका टेम्परेचर मेजर किया, अपने को पता चला कि हर एक जगह सिस्टम में हर एक जगह हर एक पॉइंट पे इसका टेम्परेचर कांस्टेंट है और इसका मतलब ये है कि ये अपने एक थर्मल इक्विलिब्रियम में है। ऑलराइट, सो थर्मल इक्विलिब्रियम का मतलब समझ में आ गया आपको। अब अपन बात करते हैं मैकेनिकल इक्विलिब्रियम क्या है। So a system in, is in mechanical equilibrium if there are no unbalanced forces within the system or between surroundings. इसका मतलब क्या है, सिस्टम को मैकेनिकल इक्विलिब्रियम में अपन उस समय बोलेंगे जब सिस्टम में कोई भी अनबैलेंस्ड फोर्स ना हो। जैसे मैंने बोला कि ये जो दोनों मास है वो नीचे की तरफ जो फोर्स लगाएँगे और जो गैस ऊपर की तरफ फोर्स लगाएगी, अगर ये बैलेंस्ड है तो सिस्टम वहीं रहेगा जहां पे ये है, और इसकी वजह से सिस्टम के जो, अ, प्रेशर है, हर एक पॉइंट पे जो प्रेशर है उसकी वैल्यू भी चेंज नहीं होगी। तो इसको ही अपन बोलते हैं मैकेनिकल इक्विलिब्रियम। मैकेनिकल इक्विलिब्रियम जब सिस्टम रहता है तो उस पर कोई वर्क नहीं होता है और उसकी वजह से कोई एनर्जी का इंटरेक्शन नहीं होता है, उसकी वजह से उसकी प्रॉपर्टीज में भी चेंज नहीं आता है। इसलिए सिस्टम अगर अपने थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम में है तो उसको मैकेनिकल इक्विलिब्रियम में भी रहना बहुत जरूरी है। नेक्स्ट पॉइंट है केमिकल इक्विलिब्रियम का। बहुत सिंपल है। केमिकल इक्विलिब्रियम का मतलब क्या है कि कोई भी रिएक्शन यहाँ पे नहीं होनी चाहिए। अगर कोई रिएक्शन यहाँ पे हो भी रही है तो वो रिएक्शन अपने इक्विलिब्रियम में आ जानी चाहिए। मतलब यहाँ पे कोई भी गैसेस हो सकती हैं, नाइट्रोजन गैस हो सकती है, हाइड्रोजन गैस हो सकती है, वो आपस में रिएक्ट भी कर सकती हैं, लेकिन जब वो अगर आपस में रिएक्ट कर रही हैं उस समय सिस्टम केमिकल इक्विलिब्रियम में नहीं बोला जाएगा। लेकिन ये आपस में रिएक्ट करते करते let's suppose chemical equilibrium establish कर लेती हैं, तो अपन बोल सकते हैं कि अब सिस्टम अपने केमिकल इक्विलिब्रियम में आ गया है, क्योंकि यहाँ पे ये जो मॉलिक्यूल्स हैं, ये जो मॉलिक्यूल्स का जो नंबर है, जो अमाउंट है, वो चेंज नहीं हो रहा है और इसलिए अपन बोलेंगे सिस्टम अपना केमिकल इक्विलिब्रियम में आ गया है। उसको टेक्निकली अपन क्या बोलेंगे, a system is in chemical equilibrium if its chemical composition does not change with time and no reaction takes place in the system, तब अपन सिस्टम केमिकल इक्विलिब्रियम बोलते हैं। सो सिंपल सी चीज हो गई है कि सिस्टम को अगर थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम में रहना है, मतलब सिस्टम में थ्रू आउट अगर मैक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टीज को सेम रखना है तो उसको केमिकल इक्विलिब्रियम में रहना पड़ेगा, उसको थर्मल इक्विलिब्रियम में रहना पड़ेगा, उसको मैकेनिकल इक्विलिब्रियम में रहना पड़ेगा। तभी उस सिस्टम पे आप मेजरमेंट कर पाओगे और तभी उस सिस्टम पे आप थर्मोडायनेमिक्स के कॉन्सेप्ट अप्लाई कर पाओगे और एनर्जी इंटरेक्शन को समझ पाओगे। सो गाइस, आई होप आपको थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम बहुत अच्छे से समझ में आ गया है और इसकी एप्लीकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। थ्रू आउट द चैप्टर आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि थर्मोडायनेमिक्स में आ, वही सिस्टम अपन स्टडी करते हैं जो अपने थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम में हो। This is it in this video. Thank you very much and I will see you later in the next video.